Hello Dear Teachers, आइए आज की वीडियो में आपको जानकारी दे दें कि आपने जब PPA बैंक में जमा कर दिया तो आप कैसे पता करेंगे कि आप उसके संबंधित vendor को payment हुआ है या नहीं, उसके बैंक में पैसा पहुंचा है या नहीं। तो आप ये अपने माध्यम से ही आसानी से जान सकते हैं, एजेंसी डाटा ऑपरेटर आईडी से या एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी से। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर पहली बार चैनल पर विजिट करें तो चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि PFMS या अन्य टेक्निकल समस्याओं से रिलेटेड यहाँ पर आपको समाधान मिलता रहेगा। और वीडियो को लाइक करिए अगर जानकारी अच्छी लगे और अपने दोस्तों में भी Share कर दीजिएगा। देखिए, इस तरह से आप अपनी PFMS पर डाटा अप्रूवर आईडी या डाटा ऑपरेटर आईडी लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ लेफ्ट साइड में देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे स्क्रॉल करने के बाद रिपोर्ट्स, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन होगा ई पेमेंट, इस पर क्लिक करने के बाद ये ऑप्शंस ओपन होंगे। आपको पहला वाली ऑप्शन क्लिक करना E P zero four e payment debit and credit status details, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे आपके सामने कई ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। आप क्रेडिट या डेबिट डिटेल्स दो, दो तरीके से देख सकते हैं, एक स्कीम वाले ऑप्शन से और एक एडवाइस नंबर वाले ऑप्शन से। स्कीम वाले ऑप्शन से देखेंगे तो थोड़ा लोडिंग होने में टाइम लगता है। आप क्या करेंगे, आपके पास जितने भी आपके PPA बनाए होंगे उनके एडवाइस नंबर तो ऑलरेडी मौजूद होंगे। अगर नहीं है तो हमने अभी आपको बताया एक्सपेंडिचर में जाकर आप वहां पर जो ई पेमेंट प्रिंट एडवाइस में जाकर वहां पर एडवाइस नंबर देख सकते हैं, या आपने जो प्रिंट निकलवाया होगा वहां पर भी देख सकते हैं। यहाँ पर अब आपको क्या करना है, एडवाइस नंबर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडवाइस नंबर भरना है। एडवाइस नंबर जो होता है PPA नंबर होता है। आइए आपको दिखा दें, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये यहाँ पर एडवाइस नंबर होता है। उसके बाद यहाँ फाइनेंशियल ईयर 2022-23 ही सिलेक्ट रहने देंगे और यहाँ ट्रांजैक्शन टाइप में आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप एजेंसी टू vendor सेलेक्ट करेंगे। एजेंसी आपका स्कूल है और vendor आपने जिसे पेमेंट किया है वो है, तो एजेंसी टू vendor सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद स्कीम, स्कीम पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और जैसा कि आपको सभी को पता है स्कीम जो है वो यूपी वन वन थ्री है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इतना टाइप करने के बाद देखिए स्कीम आ जाएगी। इस पर क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे स्टेट, स्टेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑल जैसा कि आ रहा है इसे ऑल ही रहने देंगे और यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है और व्यू रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर प्रोसेसिंग होगी, थोड़ा वेट करिएगा। यहाँ पर लगभग थर्टी सेकेंड या एक मिनट या लगभग ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट का भी टाइम लग सकता है, तो आपको थोड़ा वेट करना होगा। यहाँ पर देखेंगे प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपकी सारी डिटेल ओपन हो जाएगी आपके ट्रांजैक्शन की। यहाँ पर स्टेट नेम होगा, स्कीम नेम होगा, डेबिट एजेंसी नेम यहाँ पर होगा, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट और आपका ब्लॉक और आपके विद्यालय का नाम यहाँ पर दिखाएगा। यहाँ ऐसे लेफ्ट साइड में स्क्रॉल करेंगे, डेट ऑफ एडवाइस जनरेशन, आपने कब एडवाइस जनरेट किया था, PPA कब बनाया था, कितने रुपए का बनाया था, यहाँ पर देखेंगे। और ज़्यादा डिटेल देखने के लिए आपको क्या करना है, ये जो ब्लू कलर का वन लिख कर आ रहा है इस पर क्लिक करना है। लोडिंग होने तक थोड़ा वेट करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर देखेंगे, जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर टोटल डिटेल ओपन हो जाएगी कि आपने किसको पैसा ट्रांसफ़र किया है, कितना पैसा गया है, आपका पैसा वेंडर को मिला है या नहीं मिला है, वो सारा स्टेटस यहाँ पर शो कर देगा। इस नीचे वाले कॉलम को आपको लेफ्ट साइड में स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देख सकते हैं सारी डिटेल यहाँ पर आपको दिख जाएगी। वाउचर नंबर, अगर आपका फेल भी हो जाता है ये तो यहाँ पर फेलियर रीजन फॉर डेबिट या क्रेडिट ट्रांजैक्शन का रीजन भी लिखा होगा अगर फेल हो जाता है। यहाँ पर देखिए वो अकाउंट लिखा है, किसके अकाउंट में जाना है, क्रेडिट अकाउंट लिखा होगा और किस अकाउंट से डेबिट हुआ है यहाँ पर आपके विद्यालय का अकाउंट नंबर होगा। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर किस बैंक में जाना है वो बैंक भी लिखी होगी वेंडर की और आपके विद्यालय की बैंक का भी नेम होगा। यहाँ पर एफएससी कोड भी होगा वेंडर का और यहाँ पर वेंडर यानी बेनिफिशियरी का यहाँ पर नेम भी होगा। इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं वेंडर के अकाउंट में कब पैसा पहुँचा, किस डेट में पहुँचा और सक्सेस हुआ या नहीं। अगर फेल हुआ तो यहाँ पर आप फेलियर का रीजन भी देख पाएंगे। तो ये थी पूरी प्रोसेस। यहाँ पर आपने वेंडर को पेमेंट किया है PPA के माध्यम से, अभी तक पहुँचा या नहीं आसानी से देख सकते हैं। अगर नहीं पहुँचा है, फेल्ड हुआ है तो फेल्ड का स्टेटस भी यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर तो आप PFMS को रिपोर्ट भी कर सकते हैं, जिसकी यहाँ पर देखिए यहाँ पर जीमेल आईडी दी गई है reports dot P F M S dash D O E at the rate G O V dot in, इस पर आप इसे मेल भी कर सकते हैं।
वेंडर को सक्सेसफुल पेमेंट की रिपोर्ट आप डाउनलोड भी कर सकते हैं अपनी फ्यूचर रेफरेंस के लिए। यहाँ पर देखेंगे ये जो ऑप्शन आ रहा है प्रिंट वाला आइकन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट या pdf में डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे आसान होता है pdf, तो इस pdf पर क्लिक करेंगे और यहाँ देखेंगे ये जो pdf है डाउनलोड हो चुकी है। इस तरह से ये pdf डाउनलोड हो जाएगी। नीचे स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं इसके सभी पेज डाउनलोड हो चुके हैं।
तो ये आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप नहीं देख पा रहे हैं तो हमारे Telegram group at the rate my doubt से जुड़िए, वहाँ पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।